तो जैसे कि आप देख सकते हो herobrine यहाँ पर आ चुका है और इसने मुझे मारना शुरू कर दिया यार। और herobrine का हमारे पास आते ही देखो इस जो स्क्रीन है किस तरह से बिल्कुल शेक होने लगी है, जैसे कितनी शेकी स्क्रीन हो चुकी है। और यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी हेल्थ भी कितनी ज़्यादा कम हो चुकी है। Hey guys, welcome back to another video. आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ आप अपने minecraft Pocket Edition में herobrine को कैसे बुला सकते हैं। वैसे herobrine को बुलाना थोड़ा रिस्की है, तो आपको मैं पर्सनली रिकमेंड करूँगा कि आप अपने वर्ल्ड में इसको herobrine को मत बुलाना जिसमें आपने अपने घर वगैरह बनाए हुए हैं, वरना सब कुछ तबाह हो जाएगा। अगर आपको herobrine को बुलाना ही है तो आप एक नया वर्ल्ड क्रिएट करके बुलाना, और कैसे बुलाना है मैं आपको आगे बताऊंगा। इस वीडियो को पूरा देखो और comment बॉक्स में अपना प्यारा सा नाम ज़रूर लिख देना, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। So let's start. अगर आपने इस वीडियो का एक भी स्टेप मिस कर दिया तो आपका जो पूरा प्रोसेस है वो बेकार हो जाएगा और आप फिर अपने minecraft में herobrine को बुला ही नहीं पाएंगे। तो गाइस, herobrine को अपने minecraft Pocket Edition में बुलाने के लिए हमें सबसे पहले कुछ सामान चाहिए होगा। तो herobrine को बुलाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए क्राफ्टिंग टेबल, इसके बाद हमें चाहिए सैंड, और इसके बाद हमें चाहिए रोटन फ्लैश, और यहाँ पर हमें चाहिए एक नेदर स्टार, और यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ेगी एक कोबल स्टोन की, और हमें चाहिए गोल्ड ब्लॉक। इसके अलावा हमें चाहिए एक नेदर रेक। बस यही सामान चाहिए हमें herobrine को बुलाने के लिए। अब हमें सिंपली क्या करना होगा, सबसे पहले क्राफ्टिंग टेबल को यहाँ पर रखना है। तो यहाँ पर मैंने इसको क्रिएटिव में किया हुआ है, तो देखो दो क्राफ्टिंग टेबल रख गई हैं, तो उसको यार मैनेज कर लेना, ठीक है। सबसे पहले क्राफ्टिंग टेबल को ओपन करना है। क्राफ्टिंग टेबल को ओपन करने के बाद हमें सोल सैंड को कुछ इस तरह से रखना है। सोल सैंड को कुछ इस तरह से रखने के बाद हमें चाहिए रोटन फ्लैश, और रोटन फ्लैश को हम कुछ इस तरह से रखेंगे। रोटन फ्लैश को इस तरह से रखने के बाद हमें चाहिए एक नेदर स्टार। नेदर स्टार को सिंपली यहाँ पर हम बीच में रखेंगे और यहाँ पर हमें मिल जाएगा herobrine एक्टिवेटर। जैसे कि आप देख सकते हैं herobrine एक्टिवेटर हमारे पास आ चुका है। अब हमें यहाँ से इसको कट करना है। अब हमें चाहिए गोल्ड ब्लॉक। गोल्ड ब्लॉक की हमें ज़रूरत पड़ेगी, तो सिंपली हमें गोल्ड ब्लॉक को कुछ इस तरह से रखना होगा। हाँ, तो गोल्ड ब्लॉक को हमें कुछ इस तरह से रखना है, और इसके बाद हमें चाहिए यहाँ पर कोबल स्टोन। कोबल स्टोन को यहाँ पर रखेंगे और इसके बाद यहाँ पर नेदर रैक को इसके ऊपर रखेंगे। अब ये जो हमारे पास herobrine एक्टिवेटर है, इसको सिंपली इसके ऊपर फेंकना है। ओ, तो ये इसके ऊपर नहीं गया, इसके ऊपर असल में हमको जो है इसको नेदर रैक के ऊपर फेंकना है। तो नेदर रैक के ऊपर फेंकेंगे इसको, ठीक है। इस बार पक्का इसके ऊपर फेंक देंगे हम इसको, थोड़ा यार मुश्किल हो रहा है। और जैसे ही देखो हमने इसके ऊपर फेंका है इसको, ने क्या था herobrine एक्टिवेटर, और यहाँ पर हमारा herobrine आने ही वाला है। herobrine एक्टिवेटर को फेंकने के बाद यहाँ पर देखो आग लग चुकी है, और यहाँ पर देखो जो भी हमारे आसपास में ट्री हैं वो सब डिस्ट्रॉय होना स्टार्ट हो जाएंगे और इनमें आग लग जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर आसपास के जितने भी ट्री हैं उनमें आग लगनी शुरू हो चुकी है। इसीलिए मैंने कहा था अपने पर्सनली वर्ल्ड में यार बिल्कुल भी herobrine को बुलाने की कोशिश मत करना। यहाँ पर मैं इसको क्रिएटिव में किया हुआ हूँ, अभी मैं इसको सर्वाइवल में कर दूँगा। तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे आसपास के सभी ट्री जो हैं वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय होने लग गए हैं, और यहाँ पर जो साउंड आ रहा है वो बहुत ही ज़्यादा डेंजरस यानी ख़तरनाक साउंड हमें सुनाई दे रहा है। तो हो सकता है आपको वीडियो में सुनाई ना दे, क्योंकि यहाँ पर मैंने माइक को ऑन किया हुआ है और जो इसका मोबाइल का साउंड है इसको मैंने ऑफ किया हुआ है। तो I think कि शायद यार वो रिकॉर्ड ना हो रहा, तो इसके लिए मैं सॉरी कहता हूँ आपसे। बट यहाँ पर बहुत जल्दी देखो herobrine आने वाला है।
और खाली herobrine ही हमारे सामने नहीं आएगा, जो एनिमल्स वगैरह होते हैं वो इन पर भी काबू कर लेता है और वो हमें मारने के लिए आते हैं यार। तो अभी काफ़ी मज़ा आने वाला है, लेकिन आप इतना करने के बाद ये मत सोचना कि herobrine आपका आ जाएगा। अभी मैं आपको आगे बताऊंगा कि ये कैसा आएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो herobrine यहाँ पर आ चुका है और इसने मुझे मारना शुरू कर दिया यार। और herobrine का हमारे पास आते ही देखो इस जो स्क्रीन है किस तरह से बिल्कुल शेक होने लगी है, जैसे कितनी शेकी स्क्रीन हो चुकी है। और यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी हेल्थ भी कितनी ज़्यादा कम हो चुकी है। तो आपने देख लिया herobrine ही हमारे पीछे ही पड़ गया यार, ये डायमंड की स्वॉर्ड लेकर। तो herobrine जब भी आता है तो वो हमें मारने के लिए पूरी कोशिश करता है अपनी, यहाँ तक कि हो सकता है कि वो एनिमल्स वगैरह पे भी अपनी पावर से कंट्रोल कर ले। और यहाँ पर सामने देखो स्पॉन हो चुका है, ये अचानक से गायब भी हो जाता है और अचानक से हमारे सामने भी आ जाता है। तो herobrine को आप किस तरह से बुलाएंगे अभी मैंने आपको पूरा प्रोसेस नहीं बताया है, बस आपको मैंने यहाँ पर herobrine को अपने सामने बुलाकर दिखाया है। तो आपको देखो क्या करना होगा, कमेंट बॉक्स में मैंने एक मोड को पिन किया हुआ है, आप वहां से उस मोड को जाकर के इंस्टॉल कर लेना अपने minecraft में। फिर आप उस वाले मोड को एक्टिवेट कैसे करेंगे मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मोड को इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर आपको प्ले पर क्लिक करना है। प्ले पर क्लिक करने के बाद क्रिएट न्यू पर क्लिक करना है और क्रिएट न्यू वर्ल्ड पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर क्रिएट न्यू वर्ल्ड पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपली नीचे आना है। यहाँ पर रिसोर्सेज पैक आपको देखने के लिए मिलेंगे, तो रिसोर्स पैक में आना है और यहाँ पर माई पैक्स में आपको आपका पैक दिखाई देगा। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं herobrine एक्सपीरियंस, यहाँ पर आपको सिंपली इसको एक्टिवेट कर देना है। और इसके बाद यहाँ पर मुझे ये दूसरा वाला थोड़ा अच्छा लग रहा है herobrine का, इसकी आंखें वगैरह काफ़ी चमक रही हैं, तो इसको एक्टिवेट कर लेना है। आप इन तीनों में से भी कोई सा भी एक्टिवेट कर सकते हैं। इसके बाद आपको सिंपली बिहेवियर पैक्स में आना है। बिहेवियर पैक्स में आने के बाद माई पैक्स में आना है और यहाँ पर herobrine एक्सपीरियंस को आपको सिंपली एक्टिवेट कर देना है। इसके बाद आप गेम को चाहें तो क्रिएटिव मोड में भी कर सकते हैं, चाहें तो सर्वाइवल में भी कर सकते हैं। लेकिन herobrine जब हमारे सामने आता है तो इस मोड में यार हमें क्या होता है, जो हमारा क्रिएटिव मोड है वो ऑटोमेटिक सर्वाइवल में बदल जाता है। तो मैं इस चीज़ को यार समझ नहीं सका कि ऐसा क्यों होता है, बट जो भी है आपको इसके बाद सिंपली क्रिएट पर क्लिक करके वर्ल्ड क्रिएट कर लेना है। और उसके बाद जो मैंने आपको प्रोसेस बताई थी आपको सिंपली वही प्रोसेस दोहरानी है और आपका herobrine आपके सामने आ जाएगा मारने के लिए आपको <laughs> ना कि आपका वो हीरो है बल्कि वो एक विलन है, आते ही आपको टपका देगा। तो I hope आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं।